हेलो स्टूडेंट्स, हम यूनिट्स एंड डायमेंशन के चैप्टर में न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को सोल्व किया था। आज भी हम यूनिट एंड डायमेंशन के कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को सोल्व करेंगे। इसमें हम एक क्वेश्चन लेते हैं कि by the dimensional analysis so that the formula for the time period of simple pendulum of length L executing simple harmonic motion T is equal to 2 pi L upon G is wrong. मतलब कि हमें डायमेंशन एनालिसिस के द्वारा ये सिद्ध करना है कि सिंपल हार्मोनिक मोशन का जो ये टाइम पीरियड का जो फार्मूला है ये गलत है या ये रॉन्ग है। फिर हमें डायमेंशन यूजिंग द डायमेंशन, हमें उसका सही फॉर्म यानी कि using dimension obtain its correct form, हमें उसका सही फार्मूला डायमेंशन एनालिसिस की हेल्प से निकालना है। पहले तो ये सिद्ध करना है कि ये फार्मूला गलत है, फिर हमें सही फार्मूला इससे निकालना है। तो हम कैसे सिद्ध करेंगे? तो ये टाइम पीरियड है सिंपल हार्मोनिक मोशन का, ये पेंडुलम की लेंथ है और ये acceleration due to gravity of earth. तो फार्मूला लिखेंगे हम T is equal to 2 pi L upon G. According to dimension homogeneity principle कि किसी भी फार्मूले की बोथ साइड की डायमेंशन एक दूसरे के बराबर होती है। अगर इसकी डायमेंशन और इसकी डायमेंशन एक दूसरे के बराबर नहीं आती तो ये फार्मूला गलत है। तो सबसे पहले हम टी की निकालेंगे, टाइम की, तो टाइम पीरियड है तो इसकी डायमेंशन होगी क्या, टी। क्लियर। अब हम इसकी निकालेंगे एल की, एल की डायमेंशन क्या होगी, एल। अब जी की निकालेंगे, जी की क्या होगी, जी एक्सीलरेशन है, जी भी क्या है, एक्सीलरेशन है, तो इसकी डायमेंशन क्या होगी, L T minus two, power minus two. तो एल अपॉन जी की क्या हो जाएगी, L L T minus two, तो ये ब्रैकेट में हो जाएगी आपकी प्लस में, या ये प्लस में हो जाएगी टी स्क्वायर, ये ऊपर चली जाएगी, एल, ये एल प्लस वन है, ये एल माइनस वन है, तो एल की पावर जीरो हो जाएगी, तो ये एल अपॉन जी की हो जाएगी डायमेंशन टी स्क्वायर, टी की पावर टू। तो ये अब हम पुट करेंगे तो टी की क्या है टी, और इसकी क्या है टी स्क्वायर, तो ये एक दूसरे के इक्वल नहीं है, तो इसका मतलब T is equal to two pi L upon G, ये फार्मूला क्या है, रोंग है। क्या है ये, रोंग, गलत है। क्लियर। अब हमें इसकी सही फॉर्म निकालनी है। क्या निकालनी है, सही फॉर्म निकालनी है। अब सही फॉर्म निकालने के लिए क्या करेंगे कि एक सिंपल पेंडुलम है जो उसकी लेंथ पे डिपेंड करता है, जो उसकी लेंथ पे डिपेंड करता है और जी पे डिपेंड करता है। किसी भी सिंपल पेंडुलम का टाइम पीरियड उसके मास पे डिपेंड करता है। तो consider T directly proportional to M की पावर ए, लेंथ की पावर बी और जी की पावर सी, इन पर सब पे वो डिपेंड करता है, इन सब पे depend, depend upon G, L और एम। क्लियर। अब हम क्या करेंगे, इसे टी प्रोपोर्शन घटा देंगे कांस्टेंट, एम की पावर ए, एल की पावर बी और जी की पावर सी, इसे इक्वेशन दे देंगे हम फर्स्ट, इसे इक्वेशन फर्स्ट दे देंगे। क्लियर। इसे इक्वेशन क्या दे दिया हमने, फर्स्ट दे दिया। अब हम क्या करेंगे, बोथ साइड की डायमेंशन लिखेंगे, है ना। Write the dimension both side. तो इसकी टाइम पीरियड की हो जाएगी कैपिटल टी होती है, टी के कांस्टेंट है, इसकी कोई डायमेंशन नहीं, एम की एम पावर ए, एल की बी और जी होता है एक्सीलेशन जो हमने यहाँ लिखा था, एल टी की पावर माइनस टू और ये सी। ठीक है, अब हम एक साथ करेंगे M L B plus C T minus two C, ये एक साथ हो गए क्योंकि एल की पावर सी आएगा, एल की पावर बी तो जुड़ जाएँगे। अब हम कंपेयर बोथ साइड, ठीक है, पावर, इसकी पावर को कंपेयर बोथ साइड पावर, है ना, बोथ साइड करेंगे तो यहाँ एम एल नहीं है, यहाँ एम नहीं है, तो यहाँ ए बराबर क्या हो जाएगा, जीरो, ए बराबर zero, equation two. Clear. B plus C is equal to zero, क्योंकि इधर एल नहीं है, ठीक है, ये equation three. Minus two C is equal to T की पावर वन है या टी की पावर वन, टू माइनस सी तो is equal to one, तो C is equal to minus one by two, इसे इक्वेशन, इसे इक्वेशन थ्री फोर मान लीजिए। अब ये वैल्यू, अब हम क्या करेंगे, ये वैल्यू, ये value from equation three and three and four, three and four, three and four, तो B minus one by two is equal to zero, तो B is equal to one by two, ये आ गया। अब put the value, put the value A B and C in equation first, in equation first. अब हम किसमें पुट कर दें, इक्वेशन फर्स्ट में, तो T is equal to K M, A कितना है जीरो, एल कितना है, बी कितना है वन बाई टू, जी की पावर सी, सी कितना है minus one by two. Clear. तो ये हो जाएगा T is equal to K L upon one by two G upon L, L की power one by two upon G की power one by two. Clear? तो इसे ऐसे लिख देंगे under root L upon G. Clear? और के एक एक्सपेरिमेंटल कांस्टेंट है तो K is equal to two pi, K is equal to two pi. तो यहाँ पुट कर देंगे तो T is equal to two pi under root L upon G. ये इसका करेक्ट फार्मूला। अगर आपको कांस्टेंट की वैल्यू नहीं पता हो तो आपको लिखनी जरूरत नहीं है, आप के ही छोड़ देंगे। जो आपने कांस्टेंट माना है, के एल जो भी लिया है, के लिया है, क्यों लिया है, जो कुछ भी कांस्टेंट माना है उसको ऐसे छोड़ देंगे, उससे कोई नंबर नहीं कटेगा। अगर कंफर्म पता है एक्सपेरिमेंटल वैल्यू का तो आप उसको कांस्टेंट की वैल्यू का पता है तो लिख सकते हैं, नहीं पता तो आप उसे ही छोड़ दें, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये टाइम पीरियड का करेक्ट फार्मूला है, है ना। तो ये क्या है, करेक्ट है, करेक्ट फॉर्म। ये क्या आपके उसकी करेक्ट फॉर्म है। क्लियर? अब हम, अब हम कुछ डायमेंशन निकालेंगे। जैसे हम कंसीडर करेंगे, एक क्वेश्चन लेंगे, वंडरवाल इक्वेशन। क्या है? Van der Waals equation. Van der Waals equation. Van der Waals equation क्या है? P plus A upon V square V minus B equal to R T. ये वंडरवाल इक्वेशन है, जिसमें ए बी क्या है, कांस्टेंट है, जिसकी हमें डायमेंशन निकालनी है, है ना। किसकी डायमेंशन निकालनी है? ए और बी की। किसकी निकालनी है? ए और बी की डायमेंशन निकालनी है। तो ए और बी की डायमेंशन कैसे निकालेंगे? अब हमें पता है कि जो पी है ये प्रेशर है, पी क्या है? प्रेशर, we volume, ठीक है, आर गैस कांस्टेंट है, टी टेम्परेचर है, आर गैस कांस्टेंट है और टी टेम्परेचर है।
क्लियर। तो अब हमें इसकी डायमेंशन निकालने के लिए इसमें एक विशेष ध्यान देना पड़ेगा। इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं क्योंकि थोड़ा सा क्वेश्चन जो है वो लॉजिकली आता है। तो इसमें निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, जैसे हमें ए का निकालना है और बी का निकालना है, तो ये ब्रैकेट में दिया हुआ है P plus A upon V square. तो ये कहीं पर भी ऐसा मिले जो इसकी डायमेंशन होगी पी की, वही डायमेंशन इसकी होगी और वही डायमेंशन इसकी, है ना। Dimension of pressure is equal to dimension of A upon V square. Clear. Same इसी प्रकार V minus B, जो डायमेंशन V की होगी वही डायमेंशन B की होगी। तो डायमेंशन ऑफ, ठीक है, P B is equal to dimension of B. Clear. तो अब हमें किसकी निकालनी है, पहले हमें P और V की निकालनी है, तब हम A और B की निकाल पाएँगे। तो सबसे पहले हम V की निकालते हैं। V हमारा वॉल्यूम, वॉल्यूम का मतलब होता है लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई, यानी कि लेंथ, विड्थ एंड हाइट, तीनों ही चीज लंबाई लेंथ में नापी जाती है। तो इसका मतलब होता है L into L into L is equal to L cube. हम्म, ऐसे ब्रैकेट बंद कर सकते हैं, एल एल और ये एल, एल क्यूब। तो ये वी की डायमेंशन होगी। और वी की डायमेंशन निकाल दी एल क्यूब, तो बी की किसके बराबर है, वी के, तो B is equal to L की पावर क्यूब। ठीक है, अब हम सेम इसी प्रकार पी की निकाल, पी की, ए की निकालेंगे। ए की निकालने से पहले पी की निकालने पड़ेंगे। अब पी है आपका प्रेशर, पी क्या है, प्रेशर, और प्रेशर मतलब दाब, और दाब का फार्मूला क्या होता है, बल बटे क्षेत्रफल, यानी कि फोर्स अपॉन एरिया। फोर्स की डायमेंशन क्या होती है, dimension formula M L T minus two. और एरिया लंबाई गुना चौड़ाई है ना, लेंथ इंटू विड्थ, तो एल की पावर टू। तो ये क्या हो जाएगा, एम एल की पावर माइनस वन और टी की पावर माइनस टू। तो ये किसकी डायमेंशन निकालनी हमने, पी की। किसकी निकालनी, प्रेशर की। अब हमारा क्या है, तो ए की डायमेंशन क्या होगी, P equal to A upon V square, है ना। तो ए बराबर पी इंटू we square. तो हम पहले पी की डायमेंशन लिखेंगे, M L minus one T minus two, bracket में इसकी एल क्यूब की पावर टू, तो ये बराबर हो जाएगी M L minus one T minus two L six. अब हम इसे कंबाइन करेंगे, एम एल की पावर फाइव, ये माइनस वन है, ये प्लस सिक्स है, तो माइनस प्लस के फाइव आ जाएंगे, और एल टी ओ टी की पावर माइनस टू, टी की पावर माइनस टू ही रहेगा। तो ये किसकी डायमेंशन होगी, ए की। तो ए की डायमेंशन क्या हुई, एम एल फाइव और टी की पावर माइनस टू। बी की क्या हुई, एल क्यूब। क्लियर। तो इस तरह से आप हमें डायमेंशन किसी की निकालनी है, ठीक है। अब जैसे अब इसमें देखो, अब इस सारे की डायमेंशन इसके बराबर होगी। अगर हमें आर की डायमेंशन निकालनी है, अगर हमें आर की डायमेंशन निकालनी है तो हमें ये डायमेंशन, इसकी डायमेंशन और वी की डायमेंशन को पहले मल्टीप्लाई करेगा और टी से उसे डिवाइड करके फिर आर की निकल पाएगी। क्योंकि जनरली क्या होता है फार्मूला, जनरल फार्मूला होता है P V equal to R T, P V equal to R. अब हमें आर की निकालनी है तो अपॉन क्या आ जाएगा यहाँ, R equal to V upon T. तो हम क्या करेंगे, पी की डायमेंशन लिखेंगे, वी की डायमेंशन लिखेंगे और टी की लिखेंगे। जो आएगा सोल्व करके वो आर की डायमेंशन होगी। क्लियर। ये होमवर्क है, आपको आर की डायमेंशन निकालनी है। क्लियर, thank you. अब हम नेक्स्ट टर्न पे एरर के बारे में स्टडी करेंगे। जो एरर्स त्रुटि वाला चैप्टर है उसे स्टार्ट करेंगे। आप इसके न्यूमेरिकल प्रॉब्लम करना, उन्हें सोल्व करना, ना हो तो फिर आप मेरे से वो पूछना। Thank you so much.